देश के दिग्गज आईपीएस ऑफिसर Subodh कुमार जायसवाल को CBI के नए डायरेक्टर की जिम्मेदारी सौंपी गई है। अट्ठावन साल के जायसवाल दो हज़ार बाईस में रिटायर होंगे। उन्नीस सौ पचासी बैच के आईपीएस ऑफिसर Subodh कुमार जायसवाल के बारे में कहा जाता है कि वे जासूसी में माहिर हैं। इस गुण के कारण ही वे RAW में खास जिम्मेदारी भी निभा चुके हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई हाई लेवल कमेटी मीटिंग में आईपीएस Subodh कुमार जायसवाल को CBI का नया डायरेक्टर बनाए जाने का फैसला लिया गया। इस कमेटी में भारत के chief justice N V Ramana और लोकसभा में विपक्ष के नेता AdhirRanjan चौधरी भी मौजूद थे। CBIDirector का पद फरवरी से खाली था, तभी से अतिरिक्त निदेशक प्रवीण सिन्हा इसके अंतरिम प्रमुख थे। CBI चीफ की दौड़ में वैसे तो UttarPrdaesh के DGP HCAwasthi, S S B के डीजी कुमार राजेश चंद्रा और गृह मंत्रालय के विशेष सचिव वीएसके कौमुदी आगे चल रहे थे, लेकिन आखिर में Subodh कुमार जायसवाल का नाम फाइनल कर दिया गया। वे दो साल तक इस पद पर रहेंगे। Subodh कुमार जायसवाल Maharashtra के DGP, एटीएस चीफ और CISF के डायरेक्टर जनरल भी रह चुके हैं। सीनियर आईपीएस ऑफिसर Subodh जायसवाल बेदाग छवि के अफसर माने जाते हैं। पुलिस सेवा में बेहतरीन काम के लिए उन्हें साल दो हज़ार नौ में प्रेसिडेंट पुलिस मेडल से नवाजा जा चुका है। जायसवाल को जासूसों का मास्टर भी कहा जाता है। उन्होंने रिसर्च एंड एनालिसिस विंग यानी RAW में भी अपनी सेवाएं दी हैं। वह कैबिनेट सचिवालय में अतिरिक्त सचिव भी रह चुके हैं। इसके अलावा जायसवाल ने कई बड़े मामलों की जांच भी लीड की है। Mumbai में रहते हुए वह करोड़ों रुपए के जाली स्टाम्प पेपर घोटाले की जांच करने वाली स्पेशल टीम के चीफ थे। साल दो हज़ार छह में हुए मालेगांव विस्फोट की जांच भी Subodh कुमार जायसवाल ने ही की थी। I P S Subodh Jaiswal special protection group यानी SPG के इंटेलिजेंस ब्यूरो में भी काम कर चुके हैं। छत्तीस साल के कैरियर में चार प्रधानमंत्रियों के साथ काम कर चुके Subodh कुमार जायसवाल Jharkhand के छोटे से गांव से आते हैं। ग्रेजुएशन और एम बी ए करते हुए उन्होंने तीन बार नेशनल डिफेंस एकेडमी यानी एन डी ए का एग्जाम दिया, लेकिन तीनों बार वे नाकामयाब रहे। उन्होंने तब बताया था कि UPSC का एग्जाम क्लियर करने के बाद उन्हें यह भी नहीं पता था कि इसके बाद नौकरी कौन सी मिलनी है।
SubodhKumarJaiswal का जन्म बाईस सितंबर उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। महज तेईस साल की उम्र में ही वह आईपीएस अधिकारी बन गए। अपनी काबिलियत के दम पर ही जायसवाल का देश की खुफिया एजेंसी RAW में कई महत्वपूर्ण ऑपरेशन के लिए चयन किया गया, जिसमें उन्होंने बहुत ही बेहतर तरीके से अपने काम को अंजाम दिया। RAW के लिए उन्होंने देश के बाहर कई सफल ऑपरेशन को भी अंजाम दिया। आईपीएस सुबोध की इन्हीं खूबियों को देखते हुए उन्हें CBI की कमान सौंपी गई है और ऐसी आशा है कि वह CBI में भी अपने अनुभवों से सराहनीय कामों को अंजाम देते रहेंगे।
हर खबर पर होगी आपकी पकड़। सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल VidrohiANAND को और बेल आइकॉन दबाना न भूलिए।